आपके फेवरेट शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में आगे क्या कुछ होने वाला है चलिए दोस्तों बात करते हैं स्वागत है आप सभी का बॉलिवुड स्पाय में मैं हूँ अदरती शर्मा तो दोस्तों हम देख रहे हैं कि अर्मान जी जान से कोशिश कर रहा है कि वो अभीरा के दिल में वापस से जगा बना सके और अभीरा उसे माफ कर दे लेकिन यहां पर माधव अर्मान को उस घर से दूर ही रहने कह रहा है और अभीरा से भी अब यहाँ पर अभीरा भी काफी टेंशन में है कि जब सब कुछ ठीक हो चुका है तो माधव अर्मान और अभीरा को मिलने क्यों नहीं दे रहा लेकिन कहीं न कहीं माधव अर्मान को सबक सिखाना चाहता है जिस तरीके से अर्मान ने अभीरा को बरबर हट किया है शायद माधव यही चाहता है कि अर्मान को उस चीज का एहसास अच्छे से हो यहाँ पर अभीरा बाहर से अर्मान को थोड़ा गुसा दो दिखा रही है और तब ही वो पॉर्ट फिसल जाता है और अर्मान नीचे गिर जाता है यहां पर अर्मान हस्ते हुए कहता है कि शायद इसी को कहते हैं falling in love लेकिन यह सारी चीजे देखकर अभीरा को बहुत तकलीफ होती है अभीरा को बहुत बुरा लगता है कि अर्मान इन सारी चीजों में से गुजर रहा है और आखिरकार माधव उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा है अब यहां पर अर्मान ने ठान ली है और वो माधव और अभीरा के घर के बाहर ही बैठ गया है कि वो अभीरा को मनाए बिना यहां से नहीं जाएगा लेकिन यह कब तक पॉसिबल हो पाएगा यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा दोस्तों क्या लगता है कॉमेंट्स में बताएए जरूर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में